Hello students, today we learn maths chapter 9 house and quarters. House मतलब हाफ, कोई भी चीज़ का हाफ पार्ट और क्वार्टर्स मतलब कोई भी चीज़ का फोर्थ वन पार्ट। यहाँ पे एक स्टोरी है जो आपने सुनी होगी कि एक बंदर थे और दो बिल्ली थी, उसके पास एक रोटी थी, दोनों अपने अपने हिस्से को अलग से ठीक से नहीं कर सकते थे, तो बंदर उसको चालाकी से अपनी रोटी को आधा आधा करके खा जाता है और बिल्लियाँ ऐसे ही देखते रह जाती है। Mintu cat and Motu cat were friends. Once they stole a chapati from Malini's kitchen. वो एक बार एक चपाती लेके फिर उसको आधा आधा पार्ट करना उसको नहीं आता था, तो वो दोनों झगड़ रही थी। तो एक बंदर ने आके उसकी मदद की और फिर ये पार्ट आधा नहीं है, ये बराबर नहीं है, ऐसे करके दो बिल्लियों की लड़ाई में वो बंदर अपने रोटी खा के चला गया। इसी तरह उसको हाफ हाफ कैसे करना है वो सिखाता है। Half half, if the cats ask you to divide the chapati equally, अगर दो बिल्ली आपको बोले कि आपको चपाती हमें आधा करके दो, तो आप क्या करेंगे? हम बीच में से उसका आधा कर देंगे और दोनों को एक जैसे ही पार्ट दे देंगे। और हाफ ऑफ हाफ यानी कि हाफ का भी हाफ करना है। यहाँ पे हमारे पास each of us got a quarter of the chapati if two more cats, हमारे पास दो बिल्ली थी, अगर दो बिल्ली ज़्यादा आ गए तो हम रोटी को कैसे डिवाइड करेंगे? तो उसके चार हिस्से करेंगे और उन चारों को आधा आधा पार्ट दे देंगे। उसको बोलते हैं हाउस, यानी कि एक चीज़ का fourth one part. Rani got a chocolate, she divide it equally and gave half to her friend Reena. उसके पास चॉकलेट है लेकिन उसके सिक्स पार्ट है, उसमें से वो आधा अपने फ्रेंड को देती है और आधा अपने पास रखती है। तो वो how many pieces of chocolate are there, यहाँ पे कितनी है? Six pieces. How many pieces were left with Rani? तीन उसकी फ्रेंड को दे देती है, तो उसके पास कितने बचेंगे? थ्री चॉकलेट्स। उसके बाद यहाँ पे रेक्टेंगल दिए हैं और उसको हमें फाइव डिफरेंट वेज यानी कि पांच अलग-अलग तरीके से उसको हमें आधा करना है। तो कैसे करेंगे वो आपको होमवर्क में करना है। Cutting the cake, Rajni's father bought a cake. Rajni की पापा है वो केक लेके आए। She divide the cake into four equal parts. उसने चार इक्वल पार्ट्स में केक को काटा। For herself, her brother Raju, her father and her mother, यानी कि उसके खुद के लिए, अपने पापा के लिए, मम्मी के लिए और उसके भाई राजू के लिए। तो यहाँ पे उसके हिसाब से हमें अलग-अलग पार्ट में शेयर करना है और उसको कलर करना है। Greedy Kundan, Kundan is a greedy man. Kundan बहुत ग्रीडी यानी कि लालचू इंसान था। Whenever he goes to the market he wants to get more and more but doesn't want to spend much money. यानी कि वो बाज़ार जब भी जाता था तो अलग अलग चीज़ें ज़्यादा से ज़्यादा लेके आता था, लेकिन उसके पैसे वो देता नहीं था, वो इतना चालाकी करता था। One day he wants to eat pumpkin halwa, यानी कि एक दिन उसको हलवा खाने का मन हुआ। He tries to buy a big pumpkin with only rupees ten. उसको टेन रुपीज़ में ही इतना बड़ा पम्पकिन चाहिए था। He asked the first pumpkin seller the price of big pumpkin. वो एक जगह जाता है और उसको उसी प्राइस पूछता है, तो वो प्राइस बताता है वन फोर्थ का टेन रुपीज़, यानी कि आधा का भी आधे का टेन रुपीज़, और उसको चाहिए था पूरा टेन रुपीज़ में। तो वो क्या करता है, ओ for ten rupees you should give me one by two of his this pumpkin. तो वो बोलता है कि मुझे दस रुपये में आधा पम्पकिन दे दो। First pumpkin seller, then you go to the next seller, he can give you one by of such big pumpkin for rupees ten. तो वो बाजू वाले मार्केट में जो सेलर थे उसके पास से वो आधा पंपकिन खरीदता है। Kundan walks to next seller and looks for a pumpkin of the same size. तो वो दूसरी जगह जाता है और उसको भी ऐसे बोलता है कि how much of this pumpkin will I get for rupees ten, यानी कि मैं टेन रुपीज़ में कितना पंपकिन खरीद सकता हूँ। तो सेकंड पंपकिन सेलर बोलता है कि आधा, half, this full pumpkin will cost rupees, यानी कि फुल पंपकिन की क्या हुई, पहले दस और बाद में दस, तो कितने हुए twenty rupees. Kundan why not give me third by four, यानी कि मुझे उसका भी आधा चाहिए तो आप दे सकते हो। इस तरह वो चालाकी कर करके अपना पंपकिन खरीदता है। लेकिन third pumpkin seller why don't you climb the roof of that house, तो उसको थर्ड पंपकिन सेलर है वो उसको बताता है कि एक काम करो, आपको सस्ते में चाहिए ना तो आप झाड़ के ऊपर से ही चढ़ के उतार लो। तो वो पंपकिन उतारने के लिए झाड़ के ऊपर जाता है, लेकिन जब पंपकिन उतारता है तो वो उस किसी रूफ के ऊपर गिरता है और उसको चोट लगती है। तो ज़्यादा लालच करना बुरी बात है। इस तरह practice time, what part of the whole is coloured, यानी कि हमने सीखा था थर्ड में कि हाफ पार्ट में जिसमें कलर होता है वो हम नीचे लिखते हैं और जो जिसमें कलर नहीं होता है हम वो पूरा होता है उसको ऊपर लिखते हैं। यानी कि यहाँ पे एक पार्ट में कलर है और एक में नहीं है तो वन बाई टू, यहाँ पे पूरा चार पार्ट है और दो में कलर है तो टू बाई फोर। इसी तरह आपको यहाँ पे colour that part of the shape which is written below, यानी कि यहाँ पे जिस पार्ट में कलर करने का बोला है उसमें आपको यह होमवर्क करना है। और नीचे की एक्सरसाइज में कट इन हाफ, यानी कि हमें बीच में से कट करना है और हाफ की लाइन ड्रॉ करनी है। Now page number one hundred two, colour half the number, यहाँ यहाँ पे आपको काउंट करना है और उसमें से आधे में आपको कलर करना है। और यहाँ पे one by four of this shape, यानी कि यहाँ पे वन पार्ट में कलर करना है और बाकी के चार पार्ट ऐसे ही छोड़ देने हैं। इस तरह आपको कलर करना है। फिर यहाँ पे मैच करना है, हाफ यानी कि आधा और क्वार्टर यानी कि एक पार्ट, और थ्री क्वार्टर यानी कि तीन पार्ट में कलर होता है और एक पार्ट खाली होता है, यानी कि उसको बोलते हैं three quarter. Make the other half, यानी कि यहाँ पे कुछ ड्राइंग दी है बटरफ्लाई की, फ्लावर की, तो आपको उसको कंप्लीट करनी है। सन की है वो आपको कंप्लीट करनी है, ये होमवर्क में है। और यहाँ पे दिखाई दे दिया है कि one metre is equal to hundred centimetre, जो हमने थर्ड में पढ़ा था। तो यहाँ पे हमें कंप्लीट करनी है exercise one by two metre is equal to fifty centimetre, one by four metre यानी कि ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर, यानी कि one by four multiply hundred, तो फोर को हंड्रेड से डिवाइड करेंगे तो ट्वेंटी फाइव फोर ज़ा हंड्रेड। इस तरह हमें इन सबके माप निकालने हैं। थर्ड फोर्थ यानी कि सेवेंटी फाइव सेंटीमीटर। यहाँ पे शेयरिंग मिल्क, यहाँ पे चार बोतल है और एक लीटर यानी कि थाउजेंड मिलीलीटर होता है, तो हमें चारों बोतल में सेम टू सेम भरनी है लिक्विड। तो हम क्या करेंगे, one litre is equal to thousand millilitre, तो हमें चार बोतल है यानी कि वन बाय फोर, तो फोर को थाउजेंड से डिवाइड करेंगे तो टू फिफ्टी मिलीलीटर सारी की सारी बोतल में हम भरेंगे। इस तरह वेट है तो one K G is equal to one thousand gram, तो यहाँ पे टू के जी है पलड़े में, तो हमें उनको आधा आधा करना है, तो वन के जी इसमें और five hundred gram, five hundred gram के जो वेट है उसको हमें बैलेंस करना है और बाकी की सारी ब्लैंक्स यहाँ पे हमें फिल करनी है। वाई इज़ इट रॉन्ग, यहाँ पे कुछ पिक्चर दिया है उसको हमें प्रैक्टिस टाइम में देखना है कि क्यों यहाँ पे रॉन्ग है। तो एक पार्ट है वो बड़ा है और एक पार्ट छोटा है, इसलिए वहाँ पे रॉन्ग है। There are sixty mangoes, one by two of them are ripe, how many mangoes are ripe, यानी कि सिक्सटी को टू से डिवाइड करेंगे तो कितनी मैंगो पकी हुई है, थर्टी मैंगोज। इसी तरह there are thirty two children, one by two of them are girls, तो थर्टी टू डिवाइड बाई टू यानी कि कितनी गर्ल्स होंगे, बॉयज़ कितने होंगे, sixteen boys. There are twenty stars, a quarter of there are red, how many stars are red, तो ट्वेंटी को फोर से हमें डिवाइड करना है, तो कितने स्टार्स रेड होंगे, फाइव स्टार्स। इसी तरह हमें सारे आंसर कंप्लीट करने हैं। Thank you.